वार टू एक्टर रतिक रोशन और सुजैन खान का तलाग साल 2013 में हुआ था जिसके बाद सुजैन खान की जिंदगी में एक बार फिर प्यार ने दस्तक दी और वो OTT एक्टर अली गोनी के भाई अरसलान गोनी के साथ रिश्टे में आ गई दोनों को साथ में काफी समय बीच चुका है अब हाल ही में सुजैन खान ने अपना 49 स्वाज जनम दिन सेलिब्रेट किया जिसमें कई सारी इंसाइड वीडियो जो हैं वो इंटरनेट पर चाही हुई है लेकिन एक वीडियो जिसने हर किसी का ध्यान अपनी ओर खीचा वो था सुजैन खान का अपने बॉइफ दरसल संजय खान और जरीन कट्राक की बेटी सुजैन खान का 26 अक्टूबर 2024 को जनम दिन था सुजैन ने अपने 49 जनम दिन को अपने कथित बॉइफरेंड अरसलान गोनी और करीबी दोस्तों के साथ मनाया इस पार्टी में सुजैन खान के एक्स हस्बेंट और सबा आज़ाद भी नज़र आई सबा ने एक अंदीखी तस्वीर अपनी इंस्टाग्राम पर शेयर की है बहरहाल हम जिस वीडियो के बारे में बात कर रही है उस वीडियो में सुजैन खान अरसलान गोनी को किस करती हुई नज़र आ रही है देखिए वैसे तो ये दोनों में है तो किस करना कोई इतना बड़ा इशू नहीं बनता है लेकिन जहां लोगों ने सबका ध्यान खीचा वो था उनके बच्चे और एकस हस्बन जी हां अगर आप वीडियो को गौर से देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि जब सुजैन खान अपने बॉइफरंड को कि कर रही होती हैं तब उनके पीछे होते हैं रितिक रोशन और उनके बच्चे भी वहां पर मौजूद होते हैं और इसी को लेकर अब लोग सुजैन को जमकर ट्रोल कर रही हैं एक यूजर ने कॉमेंट करते हुए लिखा कि बड़े सेलिब्रेट करने का तरीका थोड़ा एक और यूजर ने लिखा एक्स हस्बेंट पीछे उसकी जी एफ के साथ बाजू में बी एफ जिसको किस किया और साथ में बच्चे भी है कल्चर शेरी नाम की यूजर ने लिखा बड़ापे में टीनेजर वाले चोचले वहीं सुजैन खान पर जमकर भडास निकाली है और लिखा कि forget about Ritik she is kissing another guy in front of her kids so embarrassing for her family and specially for kids बहराल अब इस वीडियो को देखने के बाद आपका क्या कुछ कहना है आप हमें comment करके बता सकते हैं फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी स्टोरी इसको देखने के लिए आप जुड़ रही है हमारे साथ तब के लिए नमस्कार करे दो